हम लोग अभी हिदराबाद रेडवे स्टेशन के जिस सामने हैं और आज हम विज्यांत के बस से जाएंगे जबलपूर तक आज तो अभी है मैं दिखाता हूँ कि हमारा बस कौन सा है उस से अब देख सकते हैं वो वाला है चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि बस का बाहर से लुक कैसा है अभी करीब आठ बज रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं बस के सामने वाले ग्लास को क्लीन किया जा रहा है ताकि ड्राइवर को गारी चलाने में नाइट में प्रॉब्लम ना हो और वो अच्छे से गारी चला सके अब हम आपको बस के अंदर लेके चलते हैं और देखते हैं बस के अंदर का व्यू कैसा है बस का इंठीरियर बहुत सुन्दर है चलिए अब हम आपको दिखाते हैं हमारा सीट कैसा है हम लोग का अपर का दो बर्थ है और दो बर्थ लोवर है और इस साइध सिंगल बर्थ होते हैं और इस साइध डबल बर्थ है ये water holder है उसकी जस्ट ऊपर speaker दिया हुए है उसके पीछे AC vennt है और उसके पीछे light है और यहां पर charging slot देवे हैं और दो mobile holder हैं और यह देखिए यह lower birth है इस तरह का same design है seat काफी spacious है और साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा गया है यह आप देख सकते हैं birth number इस तरह से दिया गया है ताकि पैसेंजर को कोई problem नहों बस का departure time था साड़े 9 बजे और exact time पर बस वहां से खुल चुकी थी जैसे ही बस खुली थोड़े देर के बाद हम लोग अपना डिनर कर लिए जो घर से हम लोग पैक करके लेके गयते हैं जब भी हम लोग ट्रावल करते हैं तो कोसिस यही रहता है कि हम लोग अपने से बच्चों को खिलाए क्योंकि बच्चे अपना हाथ गंदा कर लेते हैं और अच्छे से clean तो करना हो पाता नहीं है और कोसिस रहती है कि घर से ही खाना लेके जाए बाहर का खाना हम लोग एव रात बारा बच के दस मिनट पर बस तुपरन में एक लाइन होटल में रुकी थी बस के स्टाफ द्वारा पताया गया कि जिन लोगों को डिनर करना है तो वो यहाँ कर सकते हैं बस यहाँ पर 20 मिनट के लिए रुकेगी बचों को यहाँ पर भूक लग गए थी तो उन्होंने चिकन 65 और चपाती ओडर किया बस लाइन होटल में कड़ी 25 मिनट तक रुकी थी अब वहाँ से बस खुली बस बस खुली बस दूसरी बार करीब चार बजे के आज पास एक हाईवे होटल पे रुकी और हमें यहां बताया गया कि यहां बस दस मिनट के लिए रुकेगी जिने वाश्रूम अगरा जाना है तो वो जा सकते हैं कर दो जाना है अब हम लोग नागपूर पहुँच चुके हैं यह जो पीछे वाली बस है जो रेट कलर की है अब उसमें हम लोग को सिफ्ट करना है नागपूर से जबल पूर जाने के लिए सुबा के करीब सारे आठ पजी का टाइम हो गया था प्रेक्पास का टाइम हो गया था तो बच्चों को भूग लग गई थी तो आसपास हम लोगोंने बहुत सारे होटल्स देखे मगर कहीं कुछ नहीं मिल रहा था तो एक गाने वाले भहिया थे वो अपने कस्टमर को गाना सुना करके इंटर्टेंट कर रहे थे और उन्हें धोसा के लाय रहे थे तो हम लोगोंने भी वहां जाके इंज्वाई किया धोसा का टेस्ट ठीक था और प्राइस भी रेजनेबल था बस करीब सवा नौ बजे जवलपूर के लिए रवाना हुई नागपूर से जवलपूर के डिस्टेंस 273 किलोमेटर है जो ये बस लगभग 5 घंटों में पूरी करती है बस से ट्रावल करते हुए हम लोग को बारा गंटा हो गया मगर अभी तक जरह सा भी थकान महसूस नहीं हुआ रोड का कंडिशन बहुत ही अच्छा था बस बहुत स्मूथली चल रहे थी और बस के अंदर हम लोग बैठे वे थे बिलकुल हम लोग को जर्क महसूस नहीं हो रहा था जैसे जैसे हम लोग आगे बहर रहे थे तो मौसम और आसपास का हर्याली देख करके बहुत ही अच्छा लग रहा था यह हम लोग का पहली बार सफर था बस का जो इतना आराम दायक और आनन दायक रहा क्योंकि इतना लंबा रास्ता का सफर हम लोग बस से अभी तक किये नहीं थे और सोचे भी नहीं थे कि इतना आराम से लोग चले जाएंगे जो बहुत ही अच्छा लग रहा है अगर आप लोग को भी कभी अगर बस से ट्रावल करना हो तो आप अराम से कर सकते हैं, रोड बहुत ही अच्छा है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अभी हम लोग पेच नैसनल पार्क वाले एरिया से गुजर रहे हैं, रोड के दोनों साइड आप देख सकते हैं कि बैरिकेट जो है, बहुत उचा किया हुआ है, ताकि रोड पे जानवर ना आ जाए 12 बजे के आज पास बस एक लाइन होटल पे रुखी और हमें बताया गया कि यहाँ पर बस 15 मिनट के लिए रुखेगी, जिनको खाना खाना है वो खा सकते हैं। यह देखेए फ्रेंस, यह सामने वाश्रूम है और आप देख सकते हैं कि कैसा कंडिशन बना हुआ है। 20 मिनट के बाद जबलपूर के लिए बस रवाना हो चुकी थी। जबंपूर के लिए नोगजिया जाता है। जबंपूर के लिए यह रवाज तरह बाद आया गयाँ प्राव मैं यह दूगान शेया खाना है। तो यह दिनको नागू का सी जाएगी और नागू के बाद आपको तुछा बस करना होगा तो यह नहीं लोग का बस है कि जान राइबल गए तो आपको कुछ एक्स्ट्रा अलग से बेनीं करना है अगसर ऐसा होता है कि हम लोग कहीं जाना हो और ट्रेन का डिकेट नहीं मिल रहा है तो हम लोग third options लेते हैं कि बस से चलते हैं मगर मैं हमेशा से सोचती थी कि नहीं बस से ट्रैवल नहीं करना है क्योंकि बस से ट्रैवल करने पर जर्क होगा बहुत जर्बा ठकान मैसूस होगा मगर वैसा कुछ नहीं हुआ और हम लोग बहुत comfortably बस से ट्रैवल कर रहे हैं यह जो आप ब्रेस देख रहे हैं यह नर्मदा नदी के ऊपर बना हुआ है कुछ ही देर में अब हम लोग जबलपूर पहुंच जाएंगे फ्रेंज आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो फ्लीज इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंस कीजिए और हमारे चैनल ट्रैवल कॉर्नर को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इसी तरह का आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाती रहूँ और मुझे बहुत मॉटिवेट कीजिए अपने कमेंस से अभी हम लोग जबलपूर रेलवे स्टेशन की नजदी में ही एक होटल भूग किये जिसके बारे में हम विस्तार से अगले वीडियो में बताएंगे अभी कुछ तेर के बाद हम लोग भीरागाट के लिए निकलेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद